नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे। आज मैं आप लोगों के साथ साझा करूँगी रोटी का स्वादिष्ट नाश्ता recipe. तो एक बार मेरे तरीके से rotikanasta बनाइए, जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होएगा। ये देखिए, यहाँ पर मैंने कुछ रोटियों को सुबह में बनाया हुआ था तो ज़्यादा बन गई थी, तो इसी से बनाएँगे इस नाश्ता को। आप इसको चाउमीन का भी नाम दे सकती हैं, रोटी चाउमीन। रोटी को इस तरह से काट लेंगे, रोटी को पहले फोल्ड करेंगे, फिर चाकू की मदद से इस तरह से बारीक बारीक काट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी रोटियों को काट लिया है इस तरह से। यदि यह recipe आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को like, share और subscribe करना न भूलें। अब यहाँ पर प्याज को काट लिया है, दो से तीन मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, जिसको बारीक बारीक इस तरह से काट लेंगे। अब गैस के ऊपर एक पैन चढ़ाएंगे, बटर डालेंगे। बटर डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है, तो बटर को अवॉइड ना करें। अब डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को सुनहरा कलर होने तक इस तरह से भून लेंगे। बीच बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो जल जाएगा। अब डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सॉफ्ट होने तक पका लेना है। अब डालेंगे थोड़ा सा मसाला। अब इसमें डालेंगे चिली सॉस एक चम्मच, सोया सॉस, विनेगर डालेंगे एक छोटा चम्मच और चम्मच की सहायता से इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट तक इसे कुक कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई रोटी। रोटी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए इसे उलट पलट कर मीडियम फ्लेम पे चला लेंगे, ताकि रोटी के साथ प्याज और सब सॉस अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। लास्ट में डालेंगे टोमेटो सॉस और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। एक से दो मिनट तक पकाएंगे, फिर इसे सर्व कर लेंगे। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकती हैं, जिसे बच्चे बहुत ही ज़्यादा प्रेम से खाएंगे। तो एक बार इस तरीके से अवश्य ट्राई करिए रोटी का चाउमीन, जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। यदि यह recipe पसंद आए तो चैनल को शेयर करना न भूलें।